हाई पर जाते हुए देखना चाहते हैं तो हम एक student है एक aspirant है UPSC aspirant पहला प्रयास था मेरा UPSC में देखो UPSC को लेकर मेरे अंतर जो positive attitude था कि जंगल के जो share है न भईया वो तो बस हम ही है तो उसने न हमें चारोखाने चित कर दिया है पहले प्रयास में हमसे prelims तक नहीं clear हो पाया हाला कि paper बहुत जादा easy था अगर वो dedication और वो continuous हम उन चीज़ों में बहतर तरीके से होते तो शायद चीज़े अच्छी जाती बट C-set को लेकर मेरा पता कट गया था क्योंकि maths हमारे अल्ले-पल्ले पढ़ता नहीं है और जो परिछेप्त है मतलब जो paragraph type था जिसे हमें analyze करके अपना answer देना था वो मेरे लिए बहुत जादा difficult सिद्ध हुआ और ऐसा लग रहा है कि हारना भी life में जरूरी होता है क्योंकि जब मैं का गुमान सरचड कर बोलने लग जाए ना तो हम में तब्दील होना बहुत जरूरी हो जाता है तो मैं thankful हो इस चीज के लिए इस साल graduation complete करने के द्वरानी ना मैंने बहुत ऐसे उत्सुकता से ना form को apply करा था बहुत happy happy थी और अभी भी हूँ क्योंकि family support हमेशा साथ रहा है इसलिए चीजें बहुत जादा ना ऐसे pressure टाइप नहीं लगती है तो हम अगले बार फिर से प्रयास करेंगे तो इन सारी चीजों को लेकर ना एक शेरो शायरी मैंने खुद के लिए चुनी है जो ये कहता है कि लगता है समंदर को घुमान आया है लगता है इस समंदर को घुमान आया है तो क्यों ना कश्ती वहीं ले चले जहां तुफान आया है और उस तुफान में ये कश्ती खुद को अजीब तरीके से देख पा रही है जाने के बाद फेल हो जाने के बाद भी हैपी हैपी इसलिए लग रहे हूँ ना क्योंकि फैमिली सपोर्ट बहुत दगड़ा है मेरे पिछे बट वो भी कभी न कभी ऐसा क्या ही देते हैं कि बच्छी रोमा चार गंटे ना और छो गंटे से ना UPSC नहीं निकली इसके लिए 18-18 गंटे हमें लगे रहना होता है तो हाँ ताने मिले हैं बट पॉजटिव तरीके से मिले हैं इसलिए आने माला साल हमारे लिए बहतर सिद्ध हो जो भी एस्पिरिंट्स हैं जिनकी ये कामना है कि वो देश में अपना कुछ योगदान देना चाहते हैं सिविल सर्विसेस में जाकर तो प ये भी होगा ये भी होगा बॉन्टे जायों तो अ और नहीं कह क्या रहा है बी और सी वह तो बी और सी क्या कह रहा है ये शारी चीज टाइम बहुत ले रही थी तो टाइम मैंश करना भी हमें आना होगा मतलब टूम्लब कि ये चीज कि जो सर comehang कहते एक कम्रे में बंध हो जाने के बाद 6 गंटे और 8 गंटे ऐसे dedication के साथ उसमें लगे रहना है वो चीज करना है क्योंकि जाने के बाद ये पदा लगी है कि actually में ये सारी चीज़े हो रही है और वो सारी चीज़े जरूरी है वो कहते हैं न कि अंदाज़ा तभी लगाया जा सकता है जब हम उसमें उत करकर उस चीज का अंदाज़ा भैदर तरीके से लगा रहे है और उन सभी candidate को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुब कामना है जिन्होंने 6-8 लाख लोगों में से 14,000 संथिंग बच्चों में अपना नाम दर्ज कराया है आगे कि तो यारी बैदर तरीके से करिए क्या करिए क्य किया है और यह बहुत बड़ी बात है तो सबको congratulations और जिन्होंने नहीं किया है हमारी जैसी hopeless नहीं होना है sir क्या करते हैं अगले साल मिलते हैं तो आखिर में जाते जाते मैं बस यही कहना चाहूंगी कि bye bye miss good night see you again कल फिर मिलेंगे तेरे मेरे नैं बाइए